नमस्कार मित्रो अउध्योगिक तालिम सस्ता जाम खमबाड़ियत इलेट्रिचन टेट द्वारा संचालित वर्चियोल क्लास्रूम मा आप सवनू स्वागत छे मित्रो आजनू आपड़ो विशाई से इलेट्रिकल पावर नू टांस्मीशन ने डिस्ट्रिबिशन परिचै इलेट्रिकल पावर जनरेटिंग स्टेशन मा जनरेट करवा मावेचे आपावर दुडना विविद विश्तारों मा पहुचाडवो जरूरी चे जेती ते विश्तारों मा डिस्ट्रिबिशन सब्स्टेशन द्वारा पावर नू विश्त्रण थाई चाके पावर स्टेशन थी मुख्या डिस्ट्रिबिशन सब्स्टेशन ना सुधी ना पावर ना वहेड ने ट्रास्मीशन कहेचे जनरेट थैला वल्टेज ने ट्रास्मीशन ना वल्टेजे स्टेप अप करवा मा आवेचे टास्मिशन टावर पर इंस्यलेशन राखी ने टास्मिशन लाइन द्वारा पावर टास्मिट करवा मा आवेश आ प्रक्रण मा अपड़े पावर टास्मिशन अंगे ना मिकेनिकल तधा इलेट्रिकल पासाओ विशे अभ्यास करीशो पावर सप्लाई सिस्टम मा ट्रास्मिशन सिस्टम नू स्थान पावर सप्लाई सिस्टम मा ट्रास्मिशन सिस्टम नी पोजीचन नो ख्याल पावर सप्लाई सिस्टम ना अभ्यासपर्थी आवे छे आकरूती मा पावर सप्लाई सिस्टम नों सिंगल डाइन डाइग्राम दर्सावेल छे जेनी अंदर जनरेटर, प्राइमरी ट्रास्मिशन, सेकंडरी ट्रास्मिशन, प्राइमरी डिस्टुबिशन और ये सेकंडरी डिस्टुबिशन नों समावेस थाई छे पावर सप्लाई सिस्टम ना मुख्य अंगो नीचे दर्शावे मुझब छे जनरेटिंग स्टेशन जनरेटिंग स्टेशन मा 11 केवी थी 15 केवी यलेके 11 केवी थी 15 केवी नी आसपास ना वल्टेज जनरेट करवा मावे छे प्राइमरी टांस्मिशन प्राइमरी टांस्मिशन 132 केवी, 220 केवी के 400 केवी वल्टेज पर करवा मा आवे छे 600 केवी वल्टेज सिस्टम पर डेवलोप करवा मा आवी छे अने 700 केवी थी 1000 केवी नो सिस्टम डिजाइन स्टेज मा छे सिंगल सर्कीट के डबल सर्कीट ओवरहेड ट्रांस्मिशन लाईन नो उप्यो करवा मा आवे छे सेकन्डरी ट्रांस्मिशन दरैक color savings suggestion मा थी भी बिद्विस्तारो मा जुईती संख्यामा 66 KV थी secondary थी transmission line लाइनों दुरवामा आवेचे secondary transmission overheadلة तथा underground cable मार्फध करवामा आवेचे secondary transmission line नाछेडे distribution substitution substitution रखवामा आवेचे अहीं 66 KV voltage ने 11 KV पर step down करवामा आवेचे प्राइमरी डिस्ट्यूबिशन अथ्वा ह्टी डिस्ट्यूबिशन डिस्ट्यूबिशन सबस्टेशन मां 66 कवी वल्टेज ने 11 कवी सुधी step-down करवामां आवेशे 11 कवी ना फीडर मार्फद ह्टी कंजूमर ने सप्लाई करवामां आवेशे आने प्राइमरी डिस्ट्यूबिशन अथ्वा HD डिस्ट्यूबिशन कईवामा आवेशे सेकंडरी डिस्ट्यूबिशन अथ्वा LT डिस्ट्यूबिशन 11 kv फीडर ना छेडे डिस्ट्यूबिशन प्रकाना टांस्पोर्मर राखवामा आवेशे आ टांस्फोर्मर अग्यार केवी वल्टेज ने 415 वल्ट मा स्टेप डाउन करेचे अही थी त्रोण फेज अने एक नूट्रल वायर मार्फ़ते कंजीमर ने सप्लाई करवामा आवेच पावर लाइन एक एवु मालखु से जे इलेट्रिकल पावर ट्रांस्मिशन तथा डिस्टिवीशन ना इलेट्रिकल एनरजी ने एक जग्याए थी बिजी जग्याए लई जवा माटे उप्योग थाई छे ओवर हेड पावर लाइन मा एक अथ्वा वधारे कंड़क्टर्स नो सामाने रिते त्रण कंड़क्टर्स नो उप्योग थाई छे आ कंड़क्टर्स ने इंस्टिलेशन नी ज़रूर ना होवा थी आ मेथर्द पावर ट्रांस्मिशन करवानी सौथी सस्ती मेथर्द छे तथा कंजीमर ने सप्लाय अपवा माटे कोपर कंड़क्टर्स वप्राई से पावर लाइन नी डिजाइन एवी होवी जोईए जेमा कंड़क्टर्थी कंड़क्टर्नू क्लियरंस तथा कंड़क्टर्थी ग्राउन नू क्लियरंस व्यवस्त्रिते चडवाए जे थी वाव जोड़ा भुकम्प के हिम वर्षा दर्मियान कोई नुक्सान नौ थाई पावर लाइन नू वर्गी करण LV लो वल्टेज लाइन एक केवी कट्था ओच्छा वल्टेज माटे एनो उप्योग थाई से आलाइन नौ उप्योग रेसिडेंशियल अथ्वा नाना कामर्शियल कस्टमर ने सप्लाय अपवा माटे थाई से MV मीडियम वल्टेज लाइन एक केवी थी अटनों सित्तेर केवी सुधी आलाइन नौ उप्योग सहरी तत्ता ग्राम्य विस्तार माँ डिश्ट्योबिशन माटे थाई छे HV हाई वल्टेज लाइन 100 केवी करता ओच्छा आ लाइन नो उप्योग एटला वल्टेज माटे टास्मीशन तत्ता मोटा कंस्टमर ने सप्लाय पूरो पाड़वा माटे थाई छे एक्स्रा हाई वल्टेज ए HV लाइन 230 केवी थी 800 केवी सुधी लामबा अंतर ना खूब वधारे पावर टास्मीशन माटे तेन उप्योग थाई छे अल्ट्रा हाई वल्टेज लाइन 800 केवी थी वधारे वल्टेज माटे तेन उप्योग थाई छे टास्मीशन ना सिस्टम ना अंगो Step up transformer A transformer generating station ना switch yard मा राखवा मा आवे से Generation ना voltage ने step up करीने transmission voltage उदी लई जवा मा आवे से Line support Transmission माटेना line conductors ने support अपवा माटे steel tower नो उप्यो करवा मा आवे से Line insulators Suspensal तथा strain प्रकार ना porcelain insulator न उप्योग वायर ने ground थी insulate करवा माटे थाई से Conductors Conductor ना वहन माटे पहला copper न उप्योग थतो हतो परंतु तेनी कीमत वधी गई होवा थी अध्यारे ACSR वायर नो व्यापक रिते उप्योग लेवाई से Step down transformer Transmission line ना छेड़े step down transformer राकी ने primary transmission voltage ने secondary transmission voltage पर step down करवा माँ आवे से Protecting device Transmission मा वपराता साधनों मा प्रोटेक्शन माटे circuit breaker, earth switch, lightning arrister, ground wire, arking horn वगेले नो उप्योग थाई से Regulators Line ना voltage regulation माटे voltage regulator तथा line नू पावर फेक्टर सुधारवा माटे लांबी लाइन ना छेड़े सिंक्रोनस कंडेंसन नो उप्योग करवा मा आवे छे High voltage AC transmission ना फाई दाओ वहाक ना खर्च मा घटाडो वहाक ना आर्चेड नू सेत्र फड वल्टेजना वर्गना व्यस्त प्रमाल मा होई छे तेथी High voltage AC line मा वहाक ना खर्च मा घटाडो थाई छे बीजो फाइदो Line Loss मा घटाडो सिस्टम वल्टेज मा वधाराने कारणे तेटलाज पावर माटे Line Current घटे छे तेथी Line Loss मा घटाडो थाई छे Transmission Efficiency मा वधारो Line Loss मा घटाडो थावाना कारणे ट्रास्मिशन Efficiency मा वधारो थाई छे मित्रो चोथो फाइदो छे Power Transmission Efficiency मा वधारो एच Transmission Line होई तो Transmission ना वल्टेज वधार वाती वधारे Power Transmission करी सकाई छे पांचमो फाईदो छे भविश्यना विश्त्रण मा फ्लेक्सिबिलेटी मित्रो जो भविश्यमा पावर डिमाट वध्रवाने कारणे विश्त्रणनी जरूर पड़ेशे तो Line Voltage वधारी वधारे पावर ट्रास्मिट करीने विश्त्रणने पोची वड़ाये छे High Voltage DC Transmission करकसर ना कारण सर ट्रास्मिशन वोल्टेज जरूर इचे परन्तु High Voltage AC Transmission ना सिस्टम ना लिमिटेशन ना कारणे अपड़े एनना घैरलब निवारी सके जवाब चे हाँ तो High Voltage AC ना बदले High Voltage DC Transmission सिस्टम ना उप्योग करवो जोईए High Voltage DC Transmission नी परिकल्प ना घणा समयती करवामा आवती हाती परन्तु सरू आत्मा ओछो बावर ट्रास्मिट करी सकातो अने अंतर पण ओछू हतु आत्ती High Voltage DC Transmission कर्व कसर्यूप्त पूर्वार थतु नहोतु उप्रांत High Voltage Equipment नो पण विकास थयो नहोतो Mercury Arc Rectifier अने इन्वर्टर नो उप्योग थतो परन्तु High Voltage मा रुपार्दार थाई सकतु नहोतु इस स्विशन ओगणी सो ने उपची High Voltage DC Transmission नो वियाई वत्तो जायेचे कारण के High Voltage High Power Thyristor सक्या बनीचे Transmission माटे High Voltage DC नो उप्योग सक्या बनीचे परन्तु जनरेशन माटे तो AC जरायो चे कारण के Commutation नी मुस्केल इना कारणे High Voltage DC जनरेट करो मुस्केल चे आम High Voltage DC Transmission सिस्टम नो उप्योग करेल सिस्टम ने Hybrid सिस्टम कईवामा आवेचे आक्रुदी मा High Voltage DC Transmission सिस्टम नो जनरेटिक स्टेशन मा 3-phase AC ना रूप मा पावर जनरेट करवामा आवेचे Step Up Transformer द्वारा आ Voltage ने Step Up करवामा आवेचे Static Rectified द्वारा आ Voltage ने AC नो High Voltage DC मा रूपांतर करवामा आवेचे High Voltage DC लाइन द्वारा पावर ट्रांस्मीट करवामा आवेचे Receiving छेडे Static Invertor द्वारा High Voltage DC नो High Voltage AC मा रूपांतर करवामा आवेचे त्यार बाद LT Transmission लाइन नो उप्योग लेवामा आवेचे Step Down Transformer द्वारा वल्टेज ने जरूरी कीमत पर Step Down करवामा आवेचे DC सिस्टम और AC सिस्टम नी तूलना मित्रों अगर आपने DC Transmission और AC Transmission नी तूलना बतायल चे तो पहलो मुद्धों चे DC Transmission मा बेज कंड़क्टर नी जरूर पड़ेचे एटले येनो फाइद हो चे जयारे AC Transmission मा त्रोन कंड़क्टर नी जरूर पड़ेचे एटले एक घेर फाइद हो चे बिजो मुद्धों चे DC Transmission स्कीन इफेक्ट न थी माटे वाहाकनो आखो सेक्षन करणट ना वहेण माटे उप्योगी छे एनो फाइद हो चे जयारे AC Transmission स्कीन इफेक्ट ने लिदे करणट वाहकना बहार नी तरफ ना भाग मा थी वहे चे सवथी अंदर ना भागे करणट वहे तो न थी उप्रांत स्कीन इफेक्ट ने कारणे वायर नो असरकारक प्रतिरोद वदे चे जये एनो गेर फाइद हो चे DC Transmission मा लाइन ने इंडक्टन्स न थी मात्र रेजिस्टन्स चे आथी voltage regulation सारू मड़े चे जये DC Transmission नो फाइद हो चे जयारे AC Transmission मा लाइन ने रेजिस्टन्स उप्रांत इंडक्टन्स छे चे थी आ रेजिस्टिव ड्रोप उप्रांत इंडक्टिव रेक्टन्स ने ली दे पर voltage drop थाए चे आथी voltage regulation सारू मड़तू न थी येनो घेर फाइद हो चे DC Transmission System मा कोरोना नी effect नी मुश्केली न थी ते थी corona loss न थी अने बाजूनी communication line ने interference थत्तू न थी येनो फाइद हो चे जयारे AC Transmission मा कोरोना नी असर ने ली दे power loss थाई चे अने नजिकनी communication line मा disturbance पैदा थाई चे जये AC Transmission नो घेर फाइद हो चे 17. DC Transmission मा इंस्वीलेडर पढर्ना стрेस चे येनो फाइद हो चे जयारे AC Transmission मा एटलाज voltage AC system ना इंस्वीलेडर पढर्ना stress वधार हो चे जये AC Transmission मो घेर फाइद हो चे 6. DC transmission system नी stability नी मुश्केली न थी जयारे AC Transmission System उन्बैलेस बनी सके से, येनो घेर फाईदों से. DC Transmission मा केबल मा डाइएलेट्रिक लोस थतो नाती, येनो फाईदों से. जयारे AC Transmission मा केबलना डाइएलेट्रिक लोस थाई से, येनो घेर फाईदों से. आठमा मुद्धो छे टांस्मीशन लाइन सरोर छे DC टांस्मीशन मा एनो फाइदो छे ज्यारे एसी टांस्मीशन मा लाइन नी रचना अगरी छे जे एनो घेर फाइदो छे नवुमा मुद्धो छे DC टांस्मीशन मा कॉम्मीटेशन नी मुश्केली ने कारणे हाई DC वोल्टेज जर्णेट करी सकातों नती जी यहनो गैर फाईदों जय रे AC टांस्मीशन मा प्रमार्मा घणो वतार AC जर्णेट करी सकायी छे यहनो फाईदों से AC टांस्मेशन नौ 10 मा मुद्धों से DC मां टांस्पोर्मन etedाक तही शके नहीं माटे वल्टेज टेप अपके डाउन करी सकातों न थी, जैन्यों घेर फाइदोचे, जयारे AC Transmission मा ट्रांस्पोर्मन नी मदद थी, उच आरे दक्षता है वल्टेज ने जोईती किमत पर स्टेप अपके स्टेप डाउन करी सकातों थी, जह EEC transmission नो फायद हो चे अग्यार मं बुदो सबस्टेशन नूं मेंटेनस अगरू चे DC transmission माटे इए घेर फायद हो चे जहर EEC transmission माँ सबस्टेशन नूं मेंटेनस सरहर चे जह EEC transmission नो फायद हो चे ELECT R faint Literally Distribution में तुरो अत्यार सुधी आपण Sure асс ago पावर सिस्टम मा डिस्ट्यूबिशन सिस्टम नो महत्व थोड़ू वधारे छे कारण के सपलाई सिस्टम नो ते मुख्य अंग छे कंजीमर्स जेने माटे पावर सपलाई सिस्टम बनावामा आवी छे काईदय के द्रस्टिये बण डिस्टुबीटर नो महत्वा छे कारण के कंजुमर ने मरता वल्टेज मा डिंक लेड वल्टेज ना प्लस माइनस पांच टकाथी वधारे फेरफार्थ हो जोईए नहीं आथी डिस्टुबीटर वायर नो इंपिडंस वधारे हो जोईए नहीं उप्रान डिस्टुबीटर ना वाहक नो आर्चेट प्रमानसर हो जोईए जेती तेमा अतिसे उसमा पैदा न थाए साथेज, डिस्टुबिटर वायर नो आर्चेट वधारे हो जोईए, होई तो डिस्टुबिशन नो खर्च वधारे आवे डिस्टुबिशन सिस्टम रिलाएबल होवी जोईए प्राइमरी अने सेकंडरी डिस्टुबिशन सिस्टम Distribution System मुख्य ते बे प्रकार मा वहिची सकाई छे पेलो प्रकार चे Primary Distribution System अने बीजो प्रकार चे Secondary Distribution System Distribution Substation मा थी निकरती लाई नो जे मार्फत मोटी फेक्टरी जेवा के कंजीउमर ने सप्लाई आपफ़मा आवे छे तेने Primary Distribution कहिए छे अने आ सिस्टम ने Primary Distribution System अथ्वा High Voltage Distribution System कहिए छे Primary Distribution System वल्टेज 3300 वल्ट, 6600 वल्ट के 12000 वल्ट होई छे सामाने तह अलग-अलग High Voltage कंजीउमर्स ने अलग-अलग फीडर द्वारा सप्लाई आपफ़मा आवे छे Secondary Distribution System अथ्वा Low Voltage Distribution System मां सामाने रिते पोल पर Distribution Transformer राखवा मां आवे छे आ टास्पोर्मर 3300 वल्ट, 6600 वल्ट के 12000 वल्ट पर फीडर द्वारा Distribution Substitution मां थी पावर मेड़ वे छे टास्पोर्मर द्वारा आ वल्टेज ने 415 वल्ट मां स्टेप डाउन करवा मां आवे छे टास्पोर्मर डेल्टा स्टार मां जोडेल होय छे तेमा थी 415 वल्ट 3-phase चार वायर Distribution Line नों Distribution ना विश्तारों मां दोड़वा मां आवे छे जे कंजूमर ने 3-phase सप्पलाई नी जरूर होय छे दाखला तरीके दड़वानी घंटी त्याने 3-phase मार्फत सप्पलाई आपवा मां आवे छे जो लाइटिंग लोड होय तो नीट्रल वायर पण आपवा मां आवे छे घर गत्तु वप्रासवाडा कंजूमर्स ने एक लाइन एडले के एक फेज अने एक नीट्रल वायर पण आपवा मां आवे छे आथी त्याने फेज वोल्टेज 415 भागया रूट 3 बराबर बस्तो ने 49.6 वल्ट मड़े छे आम डिस्ट्रीबिटर मा टेपिंग लाइने वीवित कंजूमर्स ने सर्विसमेंज मार्फत सप्लाई आपवा मां आवे छे फिडर, डिस्ट्रीबिटर अने सर्विसमेंज दरेक सप्स्टेशन अमुक विश्टारने पावर सप्लाई आपवेछे आ माटे सबस्टेशन मा थी वाहक मारफद हाई वोल्टेज कंज्यूमर ने अथवा पोल माउंटेज सबस्टेशन टांस्पोर्मर ने सप्लाय अपफ़ाम आवे जे आ वाहक ने फीडर कहे जे फीडर वायर नी एक खासियत छे के एमा थी कोई टेपिंग लेवामा आवतू न थी आथी आखा फीडर मा एक सर्खो करंट वहे जे फीडर ओवरहेड प्रकारना अथवा अंडरग्राउंड केबल प्रकारना होई सके छे डिस्टुबिटर एपण वाहक छे जेमा थी टेपिंग लेईने सर्विस मेंज मार्फत कंजूमर ने सप्लाई अपवामा आवे जे डिस्टुबिटर नी खासियत ए छे के तेमा थी टेपिंग द्वारा कंजूमर ने सप्लाई अपवामा आवतो होवा थी तेना वीविद सेक्षन मां करंट एक सर्खो हतो न थी सर्विस लाइन अथ्वा सर्विस मेंज पण एक वाहक छे जेना द्वारा डिस्टुबिटर मांती सप्लाय आपवा मां आवे छे सर्विस लाइन पण ओवर हेड की अंडरग्राउंड प्रकार नी होई सके छे आक्रुति मां फिडर ृडिस्टुबिडर अन्य सर्विसमेंज दर्चा वेल छे जितना में जोई सको छो, फीडर माती सब फीडर बनाव मा आएलो छे औने सर्विस्मेंच द्वारा कंजिमर्स ने सपलाई अपवाम आएलो छे a अने c अथ्वा s अने d ए फीडर छे अने त्याना द्वारा जे एरो दर्श आएलो छे ए वाहक द्वारा, सर्विस लाइन द्वारा वाहक ने सप्लाय अपवामा आवेवश्व डिस्ट्रिबिशन सिस्टम वर्गी कराण डिस्ट्यूबिटर ने फीड करवानी रितो अथ्वा जोडानी व्यवस्ता प्रमाणे डिस्ट्यूबिटर निच्चे प्रमाणे होई सके जे रेडियल सिस्टम रिंग में सिस्टम इंटर्कनेक्ट ग्रीड प्रकार्नी सिस्टम आम त्रोन प्रकारे डिस्ट्यूबिशन सिस्टम द्वारा सप्लाय अप्वामा आवेशा है आम पेलू से रेडियल सिस्टम जेनी आकरू थी बाजूमा जोई जको छो तमे आ रित्मा डिस्ट्यूबिटर ने एक छेडिती सप्लाय अप्वामा आवेशे वीवीर तेपिंग द्वारा कंजूमर ने सप्लाय अप्वामा आवेशे फाइदाओ आ सिस्टम सरड रिच्छे प्रात्मिक खर्च ओछो से हवे न घेर फाइदाओ छेडे आवेला कंजूमर ने ओछो वल्टेज मड़ेशे तेमा फिरफार थाया करेशे रिलाइबिलिटी ओछी से कारण के डिस्ट्यूबिटर मा वच्चे बंगाल पड़े तो पछीना कंजूमर ने सप्लाय मर्तो बंद थे जाएचे के ट्रि जोग एर फाइदो सप्लाय छेडांना डिस्ट्रिबिशन सेक्षें मा लोड करण्ड वधारे होई strengthening बिजी सिस्टम से रिंग मेंस सिस्टम मा आ बंद प्रकार नों हो इस प्रकार ने परेलल अथवा लूप सीस्टम पण कहेचे आ डिस्ट्रिबिडर्ने एक अथ्वा वधारे जग्याई थी फीड करवा मा आवेशे आक्रूती मा रिंग डिस्ट्यूबिटर ने ए पर फीड करवा मा आवेशे अने B, C, D, E तथा A पासे थी लोड लेवा मा आवेशे जेत में प्रथम आक्रूती मा जोई सको चो बीजी अक्रूती मा पर रिंग मेंज दर सावेल से पर अने D वच्चे इंटरकनेक्टर जोडवा मा आवेशे D पासे ना वल्टेज डोप मा घटाडो थाई से आ सिस्टम ना फाइदाओ प्रतम फाइदो रेडियल सिस्टम करता ओछू को पर जोईये से बीजोफाईदो वल्टेज ना फेरफार ओछा थाईचे त्रीजोफाईदो रिलाएबिलीटी वधारेचे कारण के जो डिस्टिबिटर मा कोई जगे भंगान पड़े तो बीजा कंजीमर ने सप्लाई चालू रहेचे दाखला तरीके पहली आकृति मां रिंग मेंस मां सी अने डी वच्चे नो डिस्टिबिटर ओपन थाई जाए तो पाण बी अने सी ने एक तरफ थी अने एफ ई तथा डी ने बिजी तरफ थी सप्लाई मडवानू चालू रहेचे 3. system Inter-connected grid प्रकानी सिस्टम आने network कत्वा grit सिस्टम पड कहिवामा आवेफे मोटी distribution सिस्टम जियाा रिलाइबिलिटी महत्वानी चे त्या आ प्रकानी व्यवस्तर करवामा आवेफे खास करेने primary distribution सिस्टम मां और मोटी secondary distribution सिस्टम मां उप्योगी चे आकृती मा आ सिस्टम दर्शाविल छे, टांस्मिशन सब्स्टेशन ए और भी द्वारा डिस्ट्रिबिशन सब्स्टेशन C, D, E और F ने फीड करवा मा आवे छे, सब्स्टेशन D, E और F इंटर्कनेक्ट करेल छे, आथी कोई जग्या ए फोल्ट आवे तो बीजा रस्ते थी प्रावर फीड करी सकाय तेवी वस्ता राखेली वही छे, आ सिस्टम न फाइद आओ, प्रतम फाइदो फ्लेक्सिबिलिटी वधारे छे, संजोको प्रमाणे वीवीद मार्गे थी डिस्ट्रिबिशन सब्स्टेशन ने सप्लाई मड़ी सके छे, रिलाइबिलिटी वधारे छे, कारण के कोई सेक्षन मा फोल्ड थाए तो बीजा रस्ते थी सप्लाई चालू करी सकाय छे, अलग-अलग लोड नी डाइवर्सिटी प्रमाणे डिस्ट्रिबिशन गोठवी सकाय छे, चोतो फाइदो, वल्टेज रेगिलेशन सारू मड़े छे, पांचमो फाइदो, रेडियल सिस्टम करता सब्स्टेशन नी साइज ओछी जोईए छे, बद्धा सब्स्टेशन इंटरकनेक करेल होवाती भविसे माँ लोड नो वधारो थाए तो, वधाराना टास्पर मर मुकी ने लोड नो वधारो आपी सकाय छे, थ्री फेज, थ्री वायर अने थ्री फेज, फोर वायर सिस्टम, लोग वोल्टेज एसी डिस्ट्यूबिशन मा थ्री फेज, थ्री फेज, फोर वायर सिस्टम नो उप्यो करवा मा आवे छे, डिस्ट्यूबिशन टास्पर मर द्वारा 11 केवी प्राइमरी वोल्टेज ने 415 वोल्ट मा स्टेप डाउन करवा मा आवे छे, distribution transformer डेल्टा स्टार मा जोडेल होई से ज्यारे load balance प्रकान नो होई त्यारे 3 phase 3 wire system नो उप्यो करवा मा आवे से R, Y अने B ज्यारे unbalance प्रकान नो load होई त्यारे 3 phase 4 wire system नो उप्यो करवा मा आवे से आमा 3 phase R, Y, B अने 4 निट्रल wire होई से गुरूव अप्रास माटे single phase 2 wire system जोईए से आमाटे अलग single phase system लेवा मा आवती न थी परन्तु 3 phase system नो एक phase अने बीजो निट्रल ते रिते supply आपवा मा आवे से transformer नी secondary star मा जोडेल होवा थी जो बे लाइन वच्चे 400 वल्ट होई तो लाइन अने निट्रल वच्चे 400 भाग्या रूट 3 बराबर 203.9 वल्ट मड़े से आथी गुरूव अप्रास माटे 223 वल्ट नो सप्लाई मड़ी रहे से आमूग कंजीनवर ने R फेज ने निट्रल आमूग ने Y फेज ने निट्रल तथा आमूग ने B फेज ने निट्रल मारफस सप्लाया आपवा मा आवे छे जेथी लोट लगभग बेलेंस थाई छे आकृती मा आवधी व्यवस्ता दर्शावी छे जे मित्रोत में जोई जगो जो सरड तका तर फ्यूज के स्विचो दर्शावेल नथी आकृती मा ओवरहेड सिस्टम विरुद अंडर्ग्राउंड सिस्टम इलेक्रिक पावानों टास्मिशन तथा डिस्टिबिशन ओवरहेड लाइन द्वारा के अंडर्ग्राउंड केबल द्वारा थाई सके छे आप बन्य प्रकार नी तुल ना नीचे दर्शावेल चे आथी बन्य सिस्टम ना फाइदाओ तथा गेर फाइदाओ अनो ख्याल आउसे प्रतम मुद्धों चे देखाओ ओरहेड सिस्टम, ओरहेड वायर्स, इंसिलेटर्स, जंपर्स वगेरे नेली देखाओ शारो न थी आ वाद खास करीने मोटी सिटी मा डिस्टिबिशन ने वधारे लागू पड़ेशे जेनो खेर फाइदाओ चे जयारे अंडरग्राउंड सिस्टम मा वायर वगेरे बाहर देखाता न थी तेथी देखाओ बगड़तो न थी यहनो फाइदो छे बिजो मुद्धवं मैंटेनस Overhead system, खुला मा रहवा ती, तैनो maintenance वधारे छे, ज्यारे, एनो gear फाइदों से, ज्यारे, underground system, underground हुवा थी, maintenance वच वाईजा ये वधार छे, overhead system मा, line कुला मा हुवा थी, fold थावा नी सक्या दौब थाव वधारे छे, ज्यारे, underground system मा, लाइन जम्मी नी निचे होवाती फोल्ड थवानी सक्याताओ ओची से जे एनो फाइदो से चोथो मुदोचे सलामती ओवरेड सिस्टम ओची सलामती बख्षे छे लाइन तूटी पडवाती मानाव तथा पसुने हानी थाई से एनो गेर फाइदो से ज्यारे अंडर्ग्राउंड सिस्टम गणी सलामती बक्से छे एनो फाइद हो से पांचमा मुद्धों लाइटनिंग स्ट्रोक नी सक्यता ओरेड सिस्टम मा लाइटनिंग स्ट्रोक नी सक्यता वधारे से एनो घेर फाइद हो से जेरे अंडर्ग्राउंड सिस्टम मा लाइटिंग श्रोग नी सक्यता न थी यहनो फाइद हो से छट्थो मुद्धो वल्टेज ड्रोप ओवरहेड सिस्टम मा वायर नू स्पेसिंग वधारे होवा थी इंडक्टन्स वधारे से तेथी इंडक्टिव रिएक्टन्स नेली दे वल्टेज ड्रोप वधारे थाई से जे अनों केर फाइद हो से जरे अंडर्ग्राउंड सिस्टम मा वायर नजिक होवा थी इंडक्टन्स ओछू से तेती इंडक्टिव रियेक्टन्स ने लिदे वल्टेज रोब ओछो थाई छे, जे अंडर्ग्राउंड सिस्टम नो फाइदो छे सात्म मुद्धो, नजीक नी कोम्मिनेकेशन लाइन मा डिस्टरबंस ओवरहेड लाइन मा एनी सक्यादा वधारे छे, ओछु करवा माटे लाइन वायर नू ट्रांस्पोजिशन करवा मा आवे छे, जे अनो गेर फाइदो छे जे अरे अंडर्ग्राउंड सिस्टम मा डिस्टमस थतू नती एनो फाइदो छे चोथो मुद्धो फोल्ट लोकेशन औने रिपेरिंग अन्ड ओरहेड सिस्टम मा फोल्ट सोदवानू साहिलू छे औने रिपेरिंग सरवर्ज छे, जे अनो फाइदो छे जे अन्डर्ग्राउंड सिस्टम मा फोल्ट लोकेट करवानू अगरू से कायांके एनि अंदर कंड़क्टरस अंडर्ग्राउंड राहेलों से इटला माटे फोल्ट लोकेशन माटे टेस्टिंग करवू पड़े से जे नो घेर फाइदो से नौमा मुद्यों से प्रात्मिक खर्च ओवर्ग्राउंड सिस्टम मा सपोर्ट नो खर्च ततो होवा छता कूल खर्च अंडर्ग्राउंड सिस्टम नी सर्खा मडिये ओच्छो छे जे नो फाइदो से जेरे अंडर्ग्राउन्ड सिस्टम मा अंडर्ग्राउन्ड केबल लो कूल खर्च वधारे से ओवरहेड सिस्टम नी सरकामडे माँ जे येनो घेर फायदो से दस नम्बरों मुद्धों वर्किंग वल्टेज ओवरहेड सिस्टम मा ओवरहेड लाइन 400 KV थी वधारे वल्टेज उप्योग मा लेवाएशे जे यहनो फायद होचे जेरे अंडरग्राउंड सिस्टम मा अती साय उच वल्टेज उदी डिजाइन थाई सकती न थी यहनो गेर फायद होचे अग्यार मा बुद्धो flexibility ओवरहेड सिस्टम मा फ्लेक्सिबिलिटी वधारे छे फेरफार करवानू साय लूँचे यहनो फायद होचे जेरे अंडरग्राउंड सिस्टम मा फेरफार करवानू मुस्केल छे यहनो गेर फायद होचे मुद्धा नमबर बार लाइन नू Capacitance अने Charging Current ओवरहेड सिस्टम ने अंदर वहाक नू Spacing वधारे होवा थी Capacitance ओछू छे तेथी Charging Current ओछो छे जे यहनो फायद होचे जेरे अंडरग्राउंड सिस्टम मा वहाको नजिक होवा थी Capacitance वधारे छे तेथी Charging Current वधारे छे जे अंडरग्राउंड सिस्टम नो घेर फायद होचे तेर मों मुद्धो वायर जोइंटिंग तो ओवरहेड सिस्टम मा वायर नो जोइंट कर इने टेपिंग लेवू वगेरे साहिलू छे एनो फायद होचे जेहरे अंडरग्राउंड सिस्टम अंडरग्राउंड होवा थी वायर जोइंट वगेरे अगुरू छे एनो घेर फायद होचे मित्रों अहीं आपड़े आ टोपिक ने पून करिये छिए सांती थी वीडियो जोवा वदल आभार अने आ चैनल ने सब्सक्राइब करवा माटे वी नंती